हेलो फ्रेंज, कई बार आपने देखा होगा कि अपने बालों से प्यार करना हर लड़की की पहली चाहत होती है लंबे, खुबसूरत, घने बाल हर लड़की की चाहत होती है मेरी तो है, I am sure कि आपकी भी होगी अपने बालों को हमेशा स्ट्रेट रखना, घने रखना, चमकदार बनाए रखना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उतना ही इंपॉर्टेंट जितना की खाना और सांस लेना होता है इसलिए हम जब भी अपने बालों को स्ट्रेट करने के बारे में सोचते हैं तो या तो हम पालर जाकर स्ट्रेट्निंग का अपांणमेंट लेते हैं या फिर बाजार से कोई hair straightener खरीद कर ले आते हैं और घर पर ही स्ट्रेटनिंग करना स्टार्ट करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं बाजार में और यदि हम घर पर अगर बिना सही जानकाली के स्ट्रेटनि ना करें तो हमारे खुबसूरत बाल एक जाड़ू के तरह से बरबाद हो जाते हैं हमारे बाल जड़ने लगते हैं, डामेज हो जाते हैं और दिखने में काफी ज्यादा अनहल्दी लगने लगते हैं तो आई ही जानते हैं कि अगर आप hair straightener का प्रयोग कर रहे हैं जी हाँ, जो सबसे ज्यादा अच्छे क्वालिटी के hair straightener होते हैं उनके अंदर silicone लगा होता है जो कि बालों को heat तो देता है लेकिन उन्हें जलाता नहीं है और उन्हें damage भी नहीं करता है इसलिए हमेशा अच्छे क्वालिटी का ही hair straightener खरीदे हो सकता है कि ये थोड़ा सा महंगा हो लेकिन आपके बालों को लंबे समय तक सुंदर बनाने के लिए ये ज्यादा महंगा सौधा नहीं है टिप नमबर टू अगर आप straightener बाजार से खरीद कर ला रही है तो उसके अंदर कुछ qualities का होना बहुत जरूरी है जैसे कि temperature को कम या जादा करने वाले बटन का होना और अपने आप machine के बंद होने वाला बटन का होना भी बहुत जरूरी है जिसे automatic shut off कहते हैं ये usually हम machines के अंदर या फिर iron के अंदर देखते हैं लेकिन अगर आप straightener खरीद रही हैं तो उसके अंदर भी ये बटन होना चाहिए ताकि आपने जो तापमान सेट किया है machine के अंदर जब तापमान पहुंच जाए तो machine अपने आप ही बंद हो जाए ऐसा करने से वो overload नहीं होगी और आपके बालों को जलाएगी भी नहीं टिप नमबर 3 अपने बालों को straight करने से पहले उन्हें अच्छे तरीके से wash करना और conditioner लगा के दुबारा से wash करना बहुत जरूरी है ऐसा करने से बालों में जमागंदगी हट जाती है और बाल काफी हट तक smooth हो जाते हैं जब बाल smooth होंगे तो आपको iron करने में इनमें काफी ज्यादा आसानी होगी टिप नमबर 4 बालों के अंदर straightener का यूज़ करने से पहले बहुत जरूरी है कि आप अपने बालों को अच्छे तरीके से सुखा लीज़ें क्योंकि जब बाल गीले होते हैं तो उसमें straightening करने की वज़़े से काफी ज्यादा problem हो सकती है और बाल कभी भी गीले होते हैं तो उन्हें straightening नहीं करना चाहिए अगर आपके बाल गीले हैं तो उन्हें अच्छे तरीके से सुखा लीज़ें जब आपके बाल पूरे तरीके से dry हो जाएं यानि कि सूख जाएं उसके बाद ही straightener का प्रयोग करें टिप नमर 5 अपने बालों को straight करने के लिए कभी भी अपने बालों को एक साथ straight करने की कोशिश बिल्कुल ना करें जी हां अशा करने से बार ठीक तरीके से straight भी नहीं हो पाते हैं और बार damage भी काफी ज्यादा होते हैं अगर आपको अपने बालों को स्ट्रेट करना है तो अपने बालों को जिस तरीके से बचे स्कूल जाते समय चुटिया बनाते हैं पोनी टेल्स बनाते हैं दो भागों में डिवाइट करके ठीक उसी तरीके से अपने बालों को दो भागों में डिवाइट कर लीजे आधे इस section को अराम से straight कर सकती है tip number 6 बालो को straight करने के लिए सही temperature का पता होना भी ज़रूरी है अगर आपके बाल बहुत ज्यादा पतले हैं और बहुत ज्यादा हलके हैं अपने machine के तापमान को सब से low रखिए क्योंकि ऐसा करने से बालो के straight के अच्छे तरीके से हो जाएगे और बाल जलेंगे भी नहीं लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आपके बाल मोटे हैं और काफी भारी भी हैं तो आप high setting चुन सकते हैं सो फ्रेंस अगर आज के बाल आप घर पर ही hair straight करने के बारे में सोच रहे हैं तो कुछ सावधालियों पर ध्यान दे ताकि आपके बाल सुपर स्मूध बने अच्छे दिखे और आप हार पार्टी की जाह बन जाए इस वीडियो को ज़रूर देखिए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिब वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजी